आपके सामनी है क्लास एट न्यू इमेज इंग्लिश रीडर लेसर नमबर फोर समबडी समदर कोसर आंसर फ़र्स्ट कोसर डिस्क्राइब द ओल्ड वोमेंस क्लोथ पोस्चर एंड लुक्स आंसर इसमें द ओल लेडी वास वेरिंग रैग्ड क्लोथ एंड हर बोडी वास बैं भी जुका हुआ था ठंड की वजए से और वो बहुत दुखी और डरी हुई में लग रही थी कोसर से किन वाट काइंड ओफ डे वास एट यह किस तरीक का दिन था इट वास विंटर स्टेश देट वास कोल एंड वेट डू रिसेंट स्नो बरफ के कारण बरफ होने के कारण यह बहुत जादा ठंडा था और यह ठंड का दिन था ठंडो का दिन था रास्ते पर चलने वाले लोग उस बूड़ी उरत के पास से निकल गए, उन्हों ने उस बूड़ी उरत पर धियार नहीं दिया और ना ही उसकी चिंता भरी आँखों पर. What are the lines that people in the street behave? आंसर इसमें lines that describe how the people in the street behave are. A human being was passed her by nor had did the glance of her anixious eye. यानि लाइन का मतलब है कि बहुत से humans यानि बहुत से इंसान उसकी पास से गुजरें पर किसी ने भी उसकी चिंता भरी आँखों की उसकी नजरों की तरफ नहीं देखा. एक नजर नहीं देखा उसकी चिंता भरी आँखों पर. Why was the old woman afraid to move? कि बुड़ी ओरत move करने से यानि आगे बढ़ने से डर क्यों रहे थी. The woman was anixious. If she moved, she would fall down the slippery road as her feet are aged and weak. बुड़ी ओरत को ये चिंता थी. और उसके जो पैर हैं वो भी अब कमजोर हो चुकी हैं और वो बूड़ी है. She waited long for help, but nobody come to help her. वहाँ पर वो इंतिजार कर रही थी कि सायद कोई आकर उसकी मदद करें, पर वहाँ पर कोई नहीं आया तब तक. What did the school boy do for her? The school boy took her aged hand in the strong young arm and helped her to cross the road. यानि उस school के उस बच्चे ने उनका हाथ पगड़ा अपनी हाथों से और उन्हें रोड को safely cross कराने में मदद की. What did the old woman say in her prayers that night? कि रात के समय बुड़ी ओरत ने अपनी प्रात्रा में क्या कहा? The night in the prayers, the old man said the old would be kind to the noble boy who helped her to cross the road. बुड़ी ओरत ने कहा कि भगवान उस बच्चे का, एक अच्छे बच्चे के साथ अच्छा करे, मतब उसको blessing दी कि उसने मेरे साथ अच्छा किया, मुझे रोड कराने मदद किया, तो भगवान भी उसका ध्यान रखे. Describe the kind of a woman in the poem. ये woman कैसी थी, इसके बारे में बताना है. The woman of the poem was old, red and gray. She was bent with the chill of winter's day. Q9. What message does this poem teach us? The poem teach us the lesson that we should help old, poor, poor and weak people. Write three pairs of rhyming words from the poem. Long throng, sheep deep, no snow. अब आते हैं next question. Explain this life in the reference to the context. यहाँ पर कुछ लाइन दी हुई है, जिसका मीनिग है. The boy explains his act of helping the old lady cross the road by referring to similar situation in which his own dear mother could run into the future. की बच्चे ने बताया कि वो उस बुड़ी औरत की मदद इसलिए कर रहा था कि साइद ऐसी सिच्वेशन में कभी उसकी मदद उसकी खुद की माँ हो सकती है व्यक्ती इनको इस तरीके से मदद करेगा जब यह अकेली पढ़ जाई ही तो. Answer is question number second concern. The old lady played for the boy who helped across the road. She refers to him as someone's son. Somebody pride and joy. की बुड़ी औरत ने प्रात्ना की उस बच्चे के लिए, जिसने रोड को पार कराने में मदद किया. यहां पर उन्होंने इस बच्चे को किसी का गर्व कहा, कि गर्व है यह, मतलब प्राइड है किसी के लिए, किसी माता-पिता का प्राइड है. She prayed to the God to be kind to him. भगवान से उसने प्रात्ना की कि उसके लिए द्यालू रही, मतलब उसकी हमें सब मदद करे. कि उस बच्चे ने बुड़ी वुरत की रूड को क्रोस करने में क्यो मदद की, इससे बुड़ी की बारे में क्या पता चलता है. आंसर इसमें, तो, कि वो लेड़ी जिसकी मदद की थी, वो किसी की माँ हो सकती है. किसी की माँ थी, जो बहुत गरीब थी और कमज़ोर हो चुकी थी. He hoped that someday, if his mother should be in the same state, he far away, some person would let her helping hand. उसने ये उमीद की, कि अगर भविस्य में ऐसा हुआ, कि उसकी माँ भी ऐसी ही किसी situation में हो, ऐसी ही हालातों में हो, और ये उस समय अपनी माँ के आसपास ना हो, कहीं दूर गया हुआ हो, तो कोई रिसान आकर अप इनकी माँ की भी इसी तरीके से मदद कर सके. इससे हमाँ पता चलता है कि ये लड़का बहुत ही दिल का बहुत अच्छा है, और इसमें अच्छी क्वालिटी है कि इसने दूसरी महिला में अपनी माँ को देखा, जिससे पता चलता है कि ये दूसरे बच्चों से बिलकुल अलग है, उसमें से उचा है. Q2. Q2. What did he get for his kindness and consideration? अपनी दया की वज़े से उसे क्या हासिल हुआ? The poor felt very contented and happy कि लड़का बड़ा ही संतूष्ट हुआ और बहुत ही उसे खुसी महसूस हुई कि जब उसने महिला की मदद की. और साथ ही उस old woman ने रात के समय गोड से ये प्रात्रा भी की कि हर समय उस बच्चे की मदद करना ये उस पर दया दिखाना जिसने उसकी मदद की थी. यानि वो खुस भी रहा, उसे संतूष्टी में मिली साथ ही एक बूढ़ी उरत की ब्लैसिंग से भी मिल गया, आसिरवाद में मिला उसे. Question 3. What goes around, comes around. Explain why this is important for us to remember. ठीक है तो line का मतलब देखिए आपर, the face means that the action of a person returned back to him. इस line का मतलब है कि जो भी इनसान काम करता है, उसका उस पर विप्रीत असर होता है. The deeds of a person will impact on his life in the future. कि इनसान के किये हुए कामों का असर उसकी जिन्दगी में उसके future में पढ़ी जाता है. एक example बताना है इसमें. Your good deeds will bring you good. If you have good action, you will be rewarded later in the life. With good done to you. कि अगर आप अच्छा काम करती हो, तो आपके साथ अच्छा ही होगा. आपके अच्छे काम के लिए आपको इनाम भी मिल गया. आपके जीवन में कभी ना कभी. तो आंसर में हमें example देना था. तो example है. We saw the boy help the old lady and in return. Lady pray for the boy for better future. यहां पर हमने देखा इस poem में कि बच्चे ने उस बूड़ी ओरत की मदद की और बदले में उस बूड़ी ओरत ने उस बच्चे के लिए उसके बच्चे के अच्छे बज़िसे की कामना भी की, यानि blessings भी दी. वो साइध हो सकता है कि कोई उसकी मदद की भी इसी तरीके से मदद करे. तीक है तो यहां पर हमारे ये वीडियो खतम होती है. थैंक्यू मिलते हैं नेक्स वीडियो में. बाई बाई.